अपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल्द कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे थांक यू हालो वीवर्स आइओप यू वेल हम है रोहनी स्वागत है आप सबका पांकर सध्डा के पूने यूट्यूब चैनल में तो वीवर्स लास्ट कुछ सेशन में हमने डिसकस किये थे पर्मुटेशन और कॉम्बिनेशन ठीक है अब इस सेशन में हम डिसकस करेंगे इस कुलास में हम शुरू करने जा रहें नएया टॉपिक प्रोबारेटी क्या होता है दो यह जो टोपिक है प्रोबाबियोटी प्रोबारीमीशन पौबिन शना कुश्चन रहा जाता है ठीक है मैं इसके ।िस पर इसके कोशन बन सकते है तो नendम्रे ना यह topic है क्या और हाँ यह topic पढ़ने से पहले आप एक बार permutation combination का series भी देख लेना तो उससे आपको idea clear हो जाए कि probability में कैसे करना है अब देखे probability में बस हमें step आगी चलना है जिससे permutation combination में कर रहे तो हम number of ways find कर रहे ते अलग-अलग प्रकार के arrangement कर रहे ते selection देख रहे तो इसमें बस आपको step आगे चलना है कि अगर यह selection हो रहा है अगर यह arrangement हो रहा है तो इसके chances क्या है तो यह सब होगा probability में तो देखे probability कैसे करें कैसे find करना है यह सब देखने से पहले हम कुछ important terms आ जहाँ पर इसकर सीरा करेंगे तो देखे terms क्या है तो देखे first term है IT कोya कुछ कोई कुछ fact retired करता रहता है तो यह जो experiment हम करते वह exactly होता है यह जो हम experiment करते वह exactly क्या होते तो देखे जब हम vivekin कुछ ऐसा काम करते कपो तो प्रोस्अक करते रहेते जिससे के जिससे हमें कुछ तो आउटकम मिल रहा है तो देखे फिर हम बात करेंगे रैंडम मश alltid तो देखे एक्सपरिमेंट तो बात करेंगे मने तो अब रैंडमों मतलब क्या होगा हो आजके रैंडमकर करेंगे कुछ एक्षपरिमेंट ऐसे होते हैं जिनका आउटपुट फिक्स नहीं होता है टिक है जनका प्रैंडम मिला तो एकसा dope earn don इठो कर लिया तो व disgust सकता है येस उसका outcome या तो head हो सकता है या फिर tell हो सकता है अब अभी confirm नहीं बिदा सकता है कि अभी इस बार head ही आएगा येस बसे तो बोल देते हो लेकिन tell भी तो आ सकता है येस तो देखें कोई ऐसा प्रोसेस है कोई ऐसा experiment है जिसका outcome fix नहीं है तो जैसे कि आपनी coin toss किया है उसपे head भी आ सकता है या फिर tell भी तो ऐसे experiment पर आप कहोगे random experiment टीक है तो random experiment मतलब क्या ऐसा experiment जिसका outcome uncertain है जिसका outcome fix नहीं है तो ऐसे experiment को कहें है random experiment और probability में हमें जो भी सारे experiment देखने ये सारे हमारे random experiment और कौन कौन से experiment आपको पता ही कि जिनने हम random ¡Kاحसकते या फिर जिनका outcome fix नहीं है uncertain है तो एक तो हमने बता दिया कि एक coin toss किया तो आपको outcome में मिल सकता है या फिर tell आप fix नहीं बता सकते कि अभी head ही होगा या फिर tell हो सकता ठीक है और बते यसे कौन-कौन से random experiment हो सकते येस अब एक coin toss हुआ तो दो coin का toss कर सकते हो या फिर तीन coin toss कि ये भी तो एक random experiment है येस और कौन-कौन से हो सकते हैं येस एग्जाटली एक दाश त्रोग करता येस तो फिर आपका और random experiment क्या है पहला हमने देखा इसमें जो आउटकम है वो है लेकिन कुछ fix नहीं है fix नहीं बता सकते हैं अभी हैड यह आएगा तो यह सब क्या random experiment या फिर सेकेंड वन क्या बोला अपने त्रोइंग उफ डाइस कि यह दाइस तो पता होगा सबको यह जोएंग आफ़ डाइस अपने तुक करते हो तो उसके पर क्या नंबर आ सकता एक आ सकता है या फिर दो या फिर तीन चार पाच्छे कोई भी नंबर आ सकता है तो यह भी क्या होगा आपका random experiment कि आप certainly नहीं बता सकते कि यह फोर यह आएगा तो यह होगा random experiment फिर लेट से और कौन कौन से random experiment हो सकते हैं तो coin देखा हम नहीं फिर आपने देखा कि आप जब dice throw कोई तो भी random experiment मिलता है ठीक है फिर और कौन कौन से random experiment मिलते हैं येस तो आपका जो 52 काड़ का एक पैक होता है अगर मैं बोलू कि काड़ के पैक में से कोई तो एक काड़ उठाई है ठीक है तो picking a card from a pack of 52 काड़ picking a card from the pack of 52 काड़ तो जो 52 में से एक काड़ आप उठा रहें वो कोई भी हो सकता है वह king हो सकता है queen हो सकता है heart card हो सकता है उस पर कोई number आ सकता है कोई भी card मिल सकते आपको तो इसे भी हम क्या कहेंगे random experiment ठीक है या फिर और random experiment क्या-क्या हो सकते तो लेट से आपको कोई ऐसा bag दिया है बैक के अंदर बहुत सारी color के balls रखे है और बोला जाए इसमें से कोई तो दो रेड कलर के ball उठाई है ठीक है कोई तो दो बॉल उठाई है तो यह भी क्या हुआ अलग-अलग color में से आप particular से दो color के क्या फिर दो बॉल उठा रहे है तो वह कौन से color के है यह भी तो क्या है आपका random experiment तो देखें यह है random experiment मतलब क्या जिसका कि outcome uncertain है उसका outcome fix नहीं है तो ऐसे यह अलग-अलग experiment है आपके ठीक है आप देखें अगले time देखते हैं sample space अब देखतें sample space अब देखें particular एक random experiment लेते हैं कि let's say one coin is tossed आपने एक coin toss किया है तो आपको क्या outcome मिल सकता है तो एक coin अगर आपने toss किया तो outcome में आपको या तो head मिल सकता या फिर मिल सकता या तो head आएगा उस पर या फिर तेल आएगा तो यह जो भी दो outcome का set है इसे हम कहेंगे sample space जो denoted होगा asset इसे हम denote करेंगे later capital asset ठीक है या फिर देखें दो coin अगर toss किये दो coin अपने toss किये तो दो coin के लिए क्या क्या outcome possible head ये वह outcome क्या हो चकते दोनों पे head आ जाए पहले coin पे head दूसरे पे head या फिर क्या हो सकता है मतलब क्या कह सकते हैं कि random experiment के जितने भी possible outcome है उनका set ठीक है तो sample space मतलब क्या होता है set of all the possible outcomes of a random experiment कोई भी अगर आप random experiment कर रहे हैं तो उसके जितने भी possible outcome होते हैं यह होगा आपका sample space let's say 3 coin के लिए देख लेते हैं तो तीन कोई तो देखे एक कोई अपने टॉस किया तो आपको sample space मतलब possible outcome कितने मिल रहे हैं दो मिल रहे हैं एक है रेक्ट है ठीक है तो में आइसे में तो interest नहीं है लेकिन हमें मिल रहा इंट्रेस में नंबर आप sample पॉंचिना sample space कि sample space में कितने element possible है कितने possible outcome मिलते है आउटकम क्या है इससे जगा हमें important है कितने आउटकम possible है ठीक है तो देखे एक कोई अपने टॉस किया तो possible outcome कितने हैं आपके टू नंबर आप possible outcomes है टू तो एन आप सब्सक्राइब कह सकते नंबर आप sample points और नंबर आप possible outcomes of a random experiment क्या मिले या आप एक टू तो अगर आपने दो coin toss किये है तो outcome में आपको मिल रहा है एच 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 टी टी एच टी तो चार outcome आपको मिल रहे है तो इस case में आपका एन अपस क्या होगा येस एन अपस है पूर चार outcome आपको मिल रहे है थिए वैसे ही अगर तीन कॉइन टॉस करते हो तो outcome कितने होगे येस तीन कॉइन कॉइन करते हो कभी पूर जाई 5 करते हो 8 करते हो तो क्या हो सकते outcome तो देखें कितने outcome होगी तो हमें इंटा रखी ऐस में तो interest है जाहां हम चाहिए एनोपेस तो कं के लिए इन जरॉल हम लीक सकते हैं कि नमबर आप सांप्ल एलेमेंट्स या फिर नमबर आप पॉंट्स यनका प्पाइस पेस नमबर आप पॉसिबर आउटकोम फाढ़ना एक्सपरिमेंट इस गीवन राइस टू और यहां पर बोला जारा है हमने तीन कॉइन कीये हैं तो इसका सेंपल स्पैस्स क्या होगा तो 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 आट आउटकम पॉसिबल है ठीक है तो तो टोटल पॉसिबल आपके तो इसससमे समझ में आ रहा है सेंपल स्पैस मतलब क्या है सेट ऑफ ऑल तो और पॉसिबल आउटकम पॉसिबल है इसमें अम इलेमेंन सैंपल स्पैस तो देखेए कोईन टॉस हुआ तो 2 दोटोस वह तो इस रांडम सप्समेंक येे 9 टोस करते हो तो रांडम क में कितना हुद आउटकम पॉसिबल है आट आउटकम पॉसिबल है तो इन जेनरल कोईन के लिए आप फाइंड करोगे सांपर स्पेस क्या होगा इन आपस इक्वल टू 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 अन से ऐसे देख लेते हैं और एक सांपर स्पेस और एक प्रकार का रांडम एक्सपरमेंट थी है तो वन डईस सेट्रोन तो देखें यहां पर सांपर स्पेस पॉसिबल आउटकम क्या क्या हो सकते कोई से नंभर उसके तो देखिए कितने पॉसिबल जब आप एक डाइस थ्रो करते हो तो यहां पर आपको मिल रहे इस पॉसिबल आउटकम इस केस में नौ पेस हो जाएगा सिक्स ठीक है से अगर पूछा जाए कि दो डाइस थ्रो किये तो कितने मिलेंगे तो इस case में देखे sample space क्या होगा yes यह दो dice throw किये दो एक साथ अपने throw किये तो yes आपको पहले dice पर क्या मिलना है one दूसरे पर भी मिलेगा one पहले पर one दूसरे पर two पहले पर one दूसरे पर three पहले पर one दूसरे पर four पहले पर one दूसरे पर five पहले पे one दूसरे पे six right अब इसके बात अब पहले डाइज पे दो दूसरे पे one पहले पे दो दूसरे पे two ऐसे कब तक seven two six तक फिर आएगा three one three two up to up to three six four one four six ठीक है ऐसे last आपका रोग क्या हो सकता पहले पे six दूसरे पे one फिर six दूसरे पर two यहां फिर ऐसे कब तक six six तो देखें कितने outcome possible हो सकते यहां पे तो यहां पे क्या है यह six और यह six columns तो क्या हो रहें और पैस आपके कितने possible outcome हो सकते 36 तो यहाँ पर possible outcome मिल जाते हैं आपको 36 तो देखें यह सब हमें लिखना नहीं है sample space यह पूरा space हमें तो लिखना है हमें interest रहा है नव पैस में कि कितने possible outcome है तो देखे possible outcome तो in general dice के लिए हमें यह सब नहीं लिखना है तो हम क्या लिख सकते हैं तो अगर आप एक dice throw करते हो तो possible outcome मिल रहे है 6 दो throw की है तो कितना मिल रहा है 36 तो in general dice के लिए आप क्या लिख सकते हो एन पेस की value होगी 6 raise to n और n मतलब क्या होगा number of dice throw कितने dice आप एक साथ फेक रहा है तो यहाँ पर एक dice फेक है तो 6 raise to 1 मिल आपको 6 दो dice फेकते हो तो क्या ह होगा 6 का square मतलब 36 possible outcome होगे तो यह सब concept है आपका n of s या फिर sample points की है तो देखे n of s या फिर sample space हमने क्या बता है कि state of all the possible outcomes of a random experiment इससे आपका होगे sample space तो देखे इससे हम find करते n of s बहुत ही important है प्रोबाबरेटी आपको इससे मिल जाएगा तो याद रखना sample space मतलब क्या होत a set of all the possible outcomes of a random experiment की कोई भी experiment अगर करते हो तो कितने outcome possible है ठीक है तो यह होगा n of s अब फिर next one देखते हैं next आपका टर्म है favorable event या फिर favorable outcome अब देखे favorable नाम ही है कि हमें किसी particular event को favor करना है किसी particular outcome को हमें favor करना है अब दखे कैसे favor करना है कि हमने दो coin toss किये हैं ठीक है अगर हम दो coin toss करे हमारा experiment क्या है कि 2 coin toss करना है तो करें 2 coin toss करते हैं तो आपको outcome क्या क्या मिल सकते हैं ht th th and dt यह चार outcome possible है 2 coin के लिए ठीक है तो इस case में आपका n of s है अब देखें इसमें favorable outcome या फिर favorable event मतलब क्या कह सकते हैं कोई तो कोई तो outcome हमें favor करने है तो कैसे favor करने देखें तो question आपको यह पूछा जाएगा तो दो coin toss किये तो यह possible outcome है चार अब यह जो चार outcome है इसमें हमें कौन से outcome को favor करना है हमें क्या expected है कि doublet मिल जाए ठीक है यह जो चार outcome मिल रहा है इसमें भी आपको क्या expectation है कि doublet मिल जाए तो doublet मतलब क्या होगा देखें इनमें है doublet मतलब क्या होगा double outcome सेम सेम तो देखें डबलेट मतलब होगा या तो एचेच मिल जाए या फिर टीटी मतलब दोनों पर सेम वाल्यू मिल जाए दोनों coin पर head या फिर दोनों पर tail मिल जाए ठीक है तो देखें यह आपका क्या है expectation है दो coin अगर toss करते हो तो दोनों पर इन पर आपको doublet outcome मिल जाए तो आपको expected क्या है doublet मिल जाए आपने चार outcome आपको मिले दो coin toss कर दिये तो चार outcome मिल गए लेकिन उसमें आपको क्या expected है कि doublet मिल जाए मतलब ऐसा outcome मिल जाए तो यह जो भी expected outcome का set होता है इसे हम कहेंगे favorable outcome ठीक है यह expected outcome का जो set होगा यह होगा आपका favorable outcome कि उस random experiment के लिए जितने भी possible outcome है उसमें सलबियों से आप किसको चाहते हों कौ kings konnašnodot कर रहें तो यह होगा आपका favorable outcome तो देखे यह हम मिलेगा आपको तो आपके रख्री फ्यरीवल करे उसमें कितने outcome जो दोब्ल सब्सक्राइब और अज In तो देखे प्रोबाइबिटी मतलब क्या होता है तो प्रोबाइबिटी मतलब हम कह सकते हैं चांस प्रोबाइबिटी मतलब क्या चांस ठीक है कि कोई चीज़ मिल जा इसके चांसे कितने हैं तो देखे सीधी से बाते हमने आपको कुश्ण दिया था कि अगर आप दो कॉइंट करते हो तो find the probability of getting a double वगर आप दो कॉइंट करो तो चार आउटकम possible है उसमें double it मिलने के chances कितने हैं ठीक है उसमें ऐसा outcome double it ऐस तरह का outcome मिलने के chances कितने हैं मतलब जितने भी possible outcome है उनमें से आपको चाहिए favorable outcome जो जिसको आप favor करें आपको expected outcome चाहिए और वह expected outcome मिलने के chances यह होगा probability तो probability के लिए आप क्या बोल सकते हो कि probability is nothing बट chance of getting a favorable outcome out of all the given possible outcomes और यह जो इनमें से ऐसे favorable outcome मिलने के chances कितने हैं यह होगा आपका probability ठीक है तो देखें वही बात करें तो probability of getting a favorable outcome out of all the possible outcome तो यह कैसे दिनोट होगा देखें probability of getting a favorable तो favorable outcome हम दिनोट करते हैं लेटर ऐसे तो probability of getting a favorable outcome so probability of getting outcome a equal to क्या कहो हो गया तो जितने भी पॉसिबल आउटकम है तो पॉसिबल आउटकम कितने आपके एन अप एस तो उसमें भी favorable outcome कितने हैं तो favorable outcome है आपके एन आप एक कि फेवरेबल आउटकम है आपका एन तो देखें बहुत इंपोर्टन फॉर्मूला है कि probability of getting a कैसे रिखोगे mathematically एन आप ए डाट इस नंबर आप elements इन पेवरेबल आउटकम टुदी नंबर आप सांपल पॉर्ण्स एन आप एस तो प्रोबाइबिटी होगा एन आप एपॉर्मूला में इस चप्टर में देखना है बाकि सारी concept हमारी permutation combination के होगे बस यही एक concept हम अलग से सीखेंगे यही एक फॉर्मूला हम अलग से यूज़ करेंगे कि possible outcome कितने हैं उसमें से हम किसको फेवर करना चाहते हैं या फिर favorable outcome आपके कितने हैं तो probability होगा एन आप एपॉर्ण आप एस ओके तो देखे यह था अपना probability अब देखे इसमें इस case में कि आपने दो कॉंट्स किये हैं तो इसमें से आपको expected है कि डबलेट मिल जाए ठीक है तो डबलेट मिलने के chances या फिर डबलेट मिलने की probability तो कि आप कैसे करोगे तो देखे एन आप ए मिला है आपको 2 और एन आप इस क्या है 4 तो देखे 1 4 2 by 4 म मतलब क्या होता है 50% ठीक है तो देखे डबलेट मिलने की probability है 1 by 2 या फिर परसेंट में बात करें तो कितनी probability है 50% ठीक है तो जो भी outcome है डबलेट मिल जाए इसकी probability है 50% तो देखे वीवर्स इस सीरीज में हमने यह सारे basic terms discuss किये कि sample space क्या होता है random experiment मतलब क्या होता है और फिर favorable outcome क्या होता है और फिर हमने देखा कि probability मतलब exactly क्या होता है तो यह सब जो basic terms है तो यह सब हमने देखे आप एक बार फिर से revise कर लेना क्या-क्या terms है तो कि देखे question solve करते वक्त हमें समझ में आना चाहिए exactly random experiment है क्या favorable outcome है क्या यह समझ में आने के लिए यह terms जरूरी है वैसे तो हम तो formula बता के भी छोड़ सकते थे ठीक है लेकिन आपको यह पूरा detail में समझ में आए तो इसलिए हमें पूरे terms के साथ इस वीडियो में specially आपके लिए यह पूरा आपके लिए clear कर वाया तो देखना एक बार फिर से वीडियो देखके आप revise कर लेना तो यहां पर फिर स क्या होगा आपका random experiment फिर हमने बात की sample space की तो जो random experiment होता है उसके जितने भी possible outcome होते हैं यह set मतलब होगा random experiment तो random sorry sample space the sample space मतलब क्या say top all the possible outcomes of a random experiment एजयों तो जो भी random experiment करते उसके जितने भी possible outcome आते उसमें से हम किसको favor करते या फिर हम कौनसा एक्सपेक्ट करते हैं यह जितने भी possible outcome है उसमें से हमें कॉन सा expected है तो जो भी expected outcome सेट होता है यह होगा आपका favorable event जिसे हम denote करेंगे later यह से और फीर हमने बात की probability की तो probability मतलब क्या होता है इस दे दे चांस आप getting a favorable outcome out of all the possible outcome क्या बोल रहा हम probability मतलब क्या chance of getting a favorable outcome out of all the possible outcome तो simply mathematical probability of a कैसे लिख सकते हो favorable outcome मिलने की probability P of a equal to क्या होगा आपका n of a upon n of s ठीक है तो देखें बहुत basic term से याद रखना इसे अच्छे से इसके इसके लिए आज ये special session आपको दिया है तो अगले session में हम इस पर question करेंगे ठीक है तो I hope आपने ये session enjoy किया होगा ठीक है तो अगली session में हम देखें इस पर question तो तब तक के लिए बड़ों को नवस्ते चोटों को पार चोटी से life एंच्वाई करूया thank you viewers